Good evening everyone, welcome back to Adda247 IAS। दोस्तों मैं हूं Ankit Chaudhary. चार बज गए हैं और All Subjects, क्योंकि जैसा आपने कहा था कि सर पॉलिटी की तो अच्छी चल रही है तैयारी, बारह बजे की क्लास से बेहतरीन तैयारी हो जाती है, बट uh, बाकी सब्जेक्ट्स जो बच गए हैं ज्योग्राफी, हिस्ट्री, uh, इसके अलावा एनवायरनमेंट, इकोनॉमी, उनको भी थोड़ा स्ट्रॉन्ग करवा देते तो मज़ा आ जाता। तो इन क्लासेस के थ्रू कोशिश यही है कि आपके जितने सब्जेक्ट्स हैं, मतलब जितने भी, चाहे वो ज्योग्राफी हो, चाहे वो इकोनॉमी हो, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे वो इन्वायरमेंट हो, उन सबको भी बेहतर तरीके से करवा दिया जाए और करंट अफेयर से लिंक करके, क्योंकि आपको पता है पिछले एक साल के लास्ट वन ईयर के करंट अफेयर्स आपसे पूछे जाने वाले हैं, है ना। पिछले एक साल के करंट अफेयर्स आपसे पूछे जाएंगे, तो वो सब करवाने की कोशिश इसी क्लास में है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और हाँ, सेशन को लाइक और शेयर कर देना, लाइक और शेयर करना मत भूलना। आप में से कुछ बच्चे ऐसे हैं जो भूल जाते हैं। यार देखो, जितना तुम सेशन को शेयर करोगे, जितना तुम सेशन को लाइक कर दोगे, उतने ज़्यादा बच्चों तक हम पहुंच पाएंगे, उतने ज़्यादा बच्चों को हम फ़ायदा पहुंचा पाएंगे, तुम्हारे जैसे ही जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं। तो सेशन को शेयर ज़रूर कर देना। और आगे बढ़ने से पहले एक बार आपको रिमाइंड करा दूं कि भाई <clears throat> रीस्टार्ट, रीस्टार्ट दोबारा से शुरुआत, ट्वेल्थ फेल आई थी, वहां पर रीस्टार्ट दिखाया गया था, तो कुछ ऐसा ही, कुछ नया, कुछ बहुत अनोखा, कुछ बढ़िया आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं। फर्स्ट मार्च, एक मार्च, आप हमारे साथ जुड़ जुड़िएगा ज़रूर रीस्टार्ट इस प्रोग्राम में दोपहर को एक बजे। तो दोपहर एक बजे रीस्टार्ट होने वाला है, एक मार्च को याद रखिएगा। और जो बच्चे इस साल पेपर देने जा रहे हैं, छब्बीस मई को आपका प्रीलिम्स का एग्जाम है, टेस्ट लगा के जरूर जाइएगा। टेस्ट सीरीज अभी तक ज्वाइन नहीं की है तो ज्वाइन कर लीजिए। टेस्टथॉन टेस्ट सीरीज आपके घर तक डिलीवर की जाएगी, इंग्लिश हिंदी दोनों में है। Coupon code Y three sixty five S, Y three sixty five S लगाएंगे तो इस पर डिस्काउंट मिल जाएगा और लगभग लगभग forty four hundred, forty five hundred rupees की ये आपको मिल जाएगी। और ये सब आप देख सकते हैं जिन्होंने टेस्ट सीरीज में एडमिशन लिया है, ये सब उनके टेस्टिमोनियल्स हैं, ये सब उनकी बातें हैं, तो आप इनको भी ज़रूर गौर कीजिएगा। और ये लीजिए, चलिए भाई पहले सवाल के साथ आगे बढ़ जाते हैं। पहला क्वेश्चन, और जो मेरे साथ जुड़ना चाहता है बेटा आप लोग यहाँ जुड़ जाइए। Mains answer writing by Ankit sir, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर मेरी क्लास की पीडीएफ, मेरी क्लास के नोटिफिकेशन सब कुछ आपको मिलेंगे, यहाँ पर जुड़ना है, ठीक है। चलो पहला सवाल, trophic cascade, trophic cascade environment का क्वेश्चन है। Environment, which of the following best describes the concept of trophic cascade? निम्नलिखित में से कौन सा ट्रॉफिक कैस्केड की अवधारणा का सर्वोत्तम वर्णन करता है?
सर्वोत्तम वर्णन करता है ट्रॉपिक कैस्केड। करंट अफेयर्स में रही है चीज, इस वजह से क्वेश्चन बनने के चांसेस ज्यादा हैं, है ना, करंट अफेयर्स में था। चलिए देखते हैं ऑप्शंस क्या कहते हैं। किसी विशेष प्रजाति की समष्टि में आकस्मिक एवं प्रभावशाली वृद्धि, a sudden and dramatic increase in the population of particular species, ठीक है। A series of indirect ecological effects that result from the removal or addition of a predator or prey species, अप्रत्यक्ष पारिस्थितिकी प्रभावों की एक श्रृंखला जो किसी परभक्षी या शिकार प्रजाति को हटाने या जोड़े जोड़ने से उत्पन्न होती है। A type of biological control that uses predators to control pest population, एक प्रकार का जैविक नियंत्रण जिसमें कीटों की समष्टि को नियंत्रित करने के लिए शिकारियों का उपयोग किया जाता है। A measure of the efficiency of energy transfer through a food web, आहार जाल के माध्यम से ऊर्जा हस्तांतरण की दक्षता का एक उपाय। इन्वायरमेंट का क्वेश्चन है ट्रॉफिक कैस्केड। देखिए ट्रॉफिक कैस्केड का मतलब क्या है। फूड चेन होती है, फूड चेन, फूड चेन में सबसे नीचे है प्रोड्यूसर्स, है ना, आपके प्लांट्स ये सब हो गए, प्लांट्स हो गए, ग्रासेस हो गई, ट्रीज हो गए, ये प्रोड्यूसर्स हैं। फिर इनके ऊपर होते हैं हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स, हर्बीवोर्स कौन होते हैं? शाकाहारी जीव जंतु जो घास, पेड़ पौधे, पत्तियां इनको खाते हैं। और फिर उनके ऊपर होते हैं आपके कार्निवोर्स, प्रेडेटर्स भी कहा जाता है, प्रेडेटर्स, कार्निवोर्स, शिकारी। <clears throat> अगर मैं इस फूड चेन से इन शिकारियों को हटा देता हूं, अगर मैं इस फूड चेन से बेटा इन शिकारियों को हटा देता हूं तो एक समस्या हो जाएगी। समस्या क्या होगी? इनकी संख्या बढ़ेगी, इनकी संख्या बढ़ जाएगी। और जब इनकी संख्या बढ़ेगी बढ़ेगी तो उसका नेगेटिव इंपैक्ट कहाँ आएगा? उसका नेगेटिव इंपैक्ट आएगा इमीडिएटली नीचे वाले लेवल पर। वो क्या है? वो है आपके प्रोड्यूसर्स। आप खुद देखो, अगर जंगल में शिकारियों की संख्या कम हो जाए, शेरों की संख्या कम हो जाए, बाघ की संख्या कम हो जाए, तो उनसे नीचे जिनका वो शिकार करते हैं उन जानवरों की संख्या बढ़ेगी। अगर उनकी बढ़ेगी तो वो ज्यादा से ज्यादा घास, पेड़ पत्ते उनको खाएंगे, है ना। तो यहां क्या होता है, जो प्रेडेटर्स होते हैं, जो ऊपर की तरफ कार्निवोर्स होते हैं, उनका जो अफेक्ट पड़ता है फूड चेन पर, उसे कहते हैं हम ट्रॉफिक कैस्केड। कि ये जो हमारे कार्निवोर्स हैं, ये जो हमारे शिकारी हैं, नरभक्षी हैं, प्रेडेटर्स हैं, ये क्या करते हैं? ये नीचे वाले ट्रॉपिकल लेवल को कंट्रोल में रखते हैं। क्योंकि अगर ये कंट्रोल में नहीं होगा तो सबसे नीचे जो प्रोड्यूसर्स हैं उनकी संख्या कम हो जाएगी, क्योंकि ये उसे ज्यादा से ज्यादा खपत करेंगे, उसकी ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम करेंगे। तो ये जो इंपैक्ट होता है आपके टॉप मोस्ट लेवल के प्रिडेटर्स का फूड चेन को कंट्रोल करने में, उसे कहा जाता है ट्रॉपिक कैस्केड। अगर यहां पर आप देखेंगे, a series of indirect ecological effects that result from removal और एडिशन ऑफ अ प्रिडेटर और प्रे स्पीशीज। अगर आप इन्हें हटा देते हो या फिर इनको इंट्रोड्यूस कर देते हो, उसका फूड चेन पर क्या प्रभाव पड़ता है, वो होता है ट्रॉपिक कैस्केड। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया? इसका करेक्ट आंसर हो गया option number B. Option number B. समझ में आ गई मेरी बात? समझ में आ गई? तो जो प्रिडेटर्स हैं, प्रिडेटर्स का बेसिकली फूड चेन पर कंट्रोल जो होता है और उसकी वजह से जो इंपैक्ट होता है, उसकी वजह से जो सीरीज ऑफ ट्रांजैक्शंस होते हैं, उसको स्टडी किया जाता है ट्रॉपिक कैस्केड में। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक बार मुझे बता जरूर देना समझ में आ गई ना बात पूरी तरीके से। अच्छा इनिशिएटिव है सर, इस, इसके हम डेली बेसिस पर रिवीजन कर लेते हैं मोस्ट ऑफ the concept. फिर देखो, मैं तो अपनी तरफ से यही कोशिश कर रहा हूँ कि जितना हो सके उतना सब करवा दूं आपको, जितने टॉपिक हो सके जितना हो सके करवा दूं भाई। अब ये तुम्हारे ऊपर है, इसलिए मैं कहता हूँ जो भी मैं क्वेश्चंस कराता हूँ ना, इन्हें रिवाइज करके जाना। जब भी बेटा एग्जाम देने जाओगे ना, इन क्वेश्चंस को रिवाइज करके जाना, क्योंकि ये ना केवल आपके स्टैटिक टॉपिक से क्वेश्चन बन रहे हैं, जो करंट अफेयर्स में है ना आपका, उसको भी उठा रहा हूँ, उसको भी मैं पिक कर रहा हूँ। तो ना केवल स्टैटिक बल्कि करंट अफेयर्स से लिंक करके बन रहा है। अच्छा, इस क्वेश्चन को कौन सी कैटेगरी में डालोगे? <clears throat> हाँ भाई बच्चों, इस क्वेश्चन को कौन सी कैटेगरी में डालोगे जरा मुझे बता दो। कौन सी कैटेगरी में डालोगे, कौन से सब्जेक्ट का क्वेश्चन है ये तो बता दो, या ये भी नहीं बता पा रहे कि कौन से सब्जेक्ट का क्वेश्चन है, कौन सी कैटेगरी में रखोगे, नहीं बता पाओगे? बिल्कुल सही बात है, आर्ट और कल्चर, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, आर्ट और कल्चर, आर्ट और कल्चर। मृदंगम की बात की जा रही है, मृदंगम। अच्छा, अगर मैं नॉर्थ इंडियन लैंग्वेज में बोलूँ ना, और कुछ नहीं है, ढोलक है। अगर मैं उत्तर भारत अपनी भाषा में बोलूँ, नॉर्थ इंडियन लैंग्वेज की बात करता हूँ मैं, हमारी बात करूँ हिंदी की, तो वो ढोलक होती है ना, दोनों तरफ से बजती है, दो फेसेस होते हैं उसके, ढोलक के दो फेसेस होते हैं, दो मुंह होते हैं, दोनों तरफ से बजाई जाती है, वही होता है मृदंगम, और कुछ नहीं होता। दक्षिण भारत में जो कर्नाटिक म्यूजिक है, कर्नाटिक म्यूजिक, कर्नाटिक म्यूजिक में मृदंगम का प्रयोग किया जाता है। तो जैसे हमारे यहाँ ढोलक है, वैसे वहां पर मृदंगम होता है। अब ये मृदंगम जो है ये बनता है आपका लकड़ी लकड़ी और लेदर से। भाई जो पूरा उसका फ्रेम होता है वो लकड़ी का होता है और जहां से आप उसे बजाते हो वो क्या होता है, वो होता है लेदर। तो हाँ, ये जैकवुड और लेदर से बना हुआ होता है। बायफेशियल का मतलब क्या है? बायफेशियल का मतलब है दो मुंह, दो मुंह। It is a popular bifacial drum of Carnatic music and is used as an accompaniment in South Indian classical music. बिल्कुल सही बात है, कर्नाटक म्यूजिक जो होता है उसमें एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट के तौर पर इसे देखा जाता है। The instrument is very close to pakhawaj that is mostly used in Hindustani traditional music North Indian. बिल्कुल सही बात है, हमारा जो हिंदुस्तानी म्यूजिक होता है उसमें हम पखावज का इस्तेमाल करते हैं, वो भी ढोलक ही होती है। और दक्षिण भारत की बात की जाए तो वहां पर मृदंगम का प्रयोग किया जाता है। तो दोनों एक जैसी ही होती है, नाम जो है वो थोड़े अलग अलग है और थोड़ा सा फॉर्मेशन में फर्क होता है। ठीक है, तो तीनों की तीनों स्टेटमेंट सही है, लेकिन वो ये पूछ रहे हैं इनकरेक्ट कौन सी है। क्या पूछा उन्होंने? उन्होंने कहा इनकरेक्ट कौन सी है, गलत कौन सी है। तो भाई गलत तो कोई सी भी नहीं है, तीनों की तीनों स्टेटमेंट सही है। करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। याद रखिएगा, ऐसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट या फिर कोई डांस फॉर्म या फिर कोई theatre art form, performing art form अगर खबरों में रहती है, वो आपका सिलेबस ही है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट ही है। आप खुद देखिए, इतने सारे परकशन इंस्ट्रूमेंट है, परकशन मतलब बजाने वाले, इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं। अगर आप देखेंगे कर्नाटिक म्यूजिक, हिंदुस्तानी म्यूजिक, ये आपके आर्ट और कल्चर का पार्ट है। कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन ही क्यों बनेगा, उसके पीछे कोई रीजन होगा। ऐसा तो है नहीं अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो करके पेपर बनाया जाएगा। तो कहीं ना कहीं वो जो रेलेवेंस होती है वो करंट अफेयर्स की वजह से हो जाती है, तो उसको ध्यान से कवर कीजिएगा। लीजिए भाई नेक्स्ट, ग्रीन शू। एक बार मैंने पहले भी आपको ग्रीन शू ऑप्शन के बारे में समझाया था, याद है ग्रीन शू? आज उससे भी बड़ा क्वेश्चन बना है, उससे भी डिफिकल्ट क्वेश्चन बना है। <clears throat> ठीक है, ग्रीन शू एक बार पहले समझाया था ये टॉपिक, आज उससे भी बड़ा है क्वेश्चन ग्रीन शू के ऊपर। और इसीलिए कहता हूं नीचे चेक जरूर किया करो, करेक्ट पूछ रहे हैं इनकरेक्ट पूछ रहे हैं, वरना गलती कर देते हो, गड़बड़ कर देते हो। देखा करो कि सवाल क्या पूछ रहा है, कहीं वो पूछ रहा है इनकरेक्ट, तुम करेक्ट बताने पे आ गए, वो पूछ रहा है करेक्ट, तुम इनकरेक्ट बता रहे हो, तो उसको चेक किया करो। ग्रीन शू ऑप्शन बेटा मैंने पढ़ाया भी था और बताया भी था, एक दिन क्वेश्चन कराया था ग्रीन शू पे, समझाया भी था ग्रीन शू ऑप्शन क्या होता है, क्यों ग्रीन शू कहा जाता है।
अच्छा एक बात बताओ, याद है आपको मैंने एक दिन पहले ग्रीन शू कराया था? कितनों को याद है? सच सच बताना। मैंने एक दिन पहले ग्रीन शू करवाया था आपको। देखो क्या था green shoe option. Basically IPO निकाला जाता। आईपीओ क्या है? Initial public offering. IPO, initial public offering. Initial public offering क्या होता है? पहली पहली बार जब कोई कंपनी अपने शेयर मार्केट में बेचती है, पहली पहली बार, फर्स्ट टाइम, उसको नाम दिया जाता है आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। कई बार क्या होता है, ये जो आईपीओ है ये अंडर सब्सक्राइब होता है। अंडर सब्सक्राइब का मतलब यह है हजार शेयर रिलीज किए गए कंपनी के, लेकिन जो लोग अप्लाई कर रहे हैं शेयर के लिए वो 500 ही है, तो हजार में से केवल 500 शेयर ही बिके, ये अंडर सब्सक्राइब हो गया। कई बार होता है ओवर सब्सक्राइब कर देना। ओवर सब्सक्राइब का मतलब है आपने हजार शेयर लॉन्च किए थे लेकिन खरीदने वाले डेढ़ हजार लोग आ गए, तो अब तो एक्स्ट्रा आ गए हैं लोग, इतने शेयर तो आपने इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग में निकाले भी नहीं थे। ग्रीन शू ऑप्शन का मतलब क्या है, आप हजार शेयर निकाल रहे हो लेकिन आप ये डिक्लेयर कर देते हो कि भाई अगर ओवर सब्सक्राइब हुआ तो मैं एडिशनल 200 शेयर और बेचूंगा या 300 शेयर और बेचूंगा। तो ओवर सब्सक्रिप्शन की सिचुएशन में वो जो आप एक्स्ट्रा शेयर प्रॉमिस करते हो बेचने के लिए, फिर आप मार्केट में वो शेयर भी लेकर आ जाते हो और उनको भी सेल आउट करते हो, उनको भी बेचते हो। वो होता है ग्रीन शू ऑप्शन। बेसिकली पहली बार ये काम यूएसए में कंपनी ने किया था जिसका नाम था ग्रीन शू, इसी वजह से इसका नाम पड़ गया ग्रीन शू ऑप्शन। तो होता क्या है, जब इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग निकाली जा रही है, आईपीओ निकाली जा रही है, पहली बार कोई कंपनी अपने शेयर मार्केट में लेकर आई है, बेच रही है उन्हें, उस समय वो ये डिक्लेयर कर देते हैं कि भाई अगर ओवर सब्सक्रिप्शन होता है तो मैं 200-300 एक्स्ट्रा शेयर और बेचूंगी। वो होता है आपका green shoe option. <clears throat> It is a provision in the context of IPOs by which a private company can go public by offering its stock to the general public for the first time. बिल्कुल सही बात है, ऐसा ही होता है कि पहली पहली बार आईपीओ के माध्यम से कोई जो निजी संस्था होती है, निजी कंपनी होती है, वो अपने शेयर जनता को बेच रही होती है। IPOs are made available for subscription by investor, बिल्कुल सही बात है। आईपीओ निवेशकों द्वारा सदस्यता के लिए उपलब्ध कराए जाते हैं। आईपीओ का मतलब और कुछ नहीं है, आईपीओ का मतलब है पहली पहली बार कंपनी के द्वारा शेयर बेचे जाना। This process is known as subscription period और ऑफरिंग पीरियड, बिल्कुल सही बात है। वो पीरियड, वो अवधि, वो पीरियड जिसमें शेयर बेचे जा रहे हैं पहली पहली बार, उसे कहा जाता है सब्सक्रिप्शन पीरियड या ऑफरिंग पीरियड।
During this period interested investors have the opportunity to place orders to purchase share of a company being listed. बिल्कुल सही बात है। तो ये जो सब्सक्रिप्शन पीरियड होता है या फिर ऑफरिंग पीरियड होता है, इस पीरियड में जो लोग निवेश करना चाहते हैं उस कंपनी के शेयर्स में, उनको मौका दिया जाता है कि वो बोली लगाकर उसमें सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अब मत भूलना, अब फिर से मैंने क्लियरली समझा दिया है क्या होता है ग्रीन शू ऑप्शन। अल्टीमेटली याद रखिए, जो इकोनॉमी के क्वेश्चन बनेंगे, जो इन्वायरमेंट के क्वेश्चन बनेंगे, उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो करंट अफेयर्स से ही उठाए जाएंगे। करंट अफेयर्स में इकोनॉमी, इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो बातें होंगी उसी को अल्टीमेटली क्वेश्चन की फॉर्म में आपको दे दिया जाएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा, आप मत भूलिएगा ग्रीन शू। और ये पहले भी करवाया था मैंने और कहा था पढ़ना इसके बारे में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले सवाल पर आ जाओ। Spread. In the context of banking system, which of the following best describes the term spread? पढ़ा है कभी स्प्रेड के बारे में? क्या होता है ये शब्द स्प्रेड? कभी न्यूज में पढ़ा हो इसके बारे में? कभी कभी आइडिया लगाओ इस क्वेश्चन के बारे में। अच्छा, कितने बच्चों ने स्प्रेड के बारे में पढ़ा है? सच सच बताना। हाँ भाई, कितने बच्चों ने स्प्रेड के बारे में पढ़ा है? सच सच बताना। सच, और नहीं पढ़ा तो भी बता देना, कोई बात नहीं, तो मैं समझ जाऊंगा तुम कितने अच्छे से पढ़ रहे हो करंट अफेयर। <clears throat> कितनों ने पढ़ा है स्प्रेड के बारे में? सच सच बताना। कभी कभी मुझे ऐसा लगता है क्या करंट अफेयर पढ़ रहे हो और क्या करंट अफेयर पढ़ा रहा है जो तुम्हें पढ़ा। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें तो तुम छोड़ के आ जाते हो, हैं? इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट तो तुम छोड़ देते हो। क्या तुम पढ़ रहे हो करंट अफेयर और क्या पढ़ा रहे हैं? अच्छा, जिस पे क्वेश्चन बनते हैं तुम वही करंट अफेयर छोड़ देते हो, मुझे लग रहा है, हैं? जिससे क्वेश्चन बनने वाले हैं तुम वही वाला छोड़ देते हो क्या, कि यही वाला छोड़ देते हैं, चलो इससे तो क्वेश्चन बन जाएगा। देखो स्प्रेड का मतलब क्या होता है, बहुत ईजी है, बहुत सिंपल सा है, ज्यादा मुश्किल नहीं है, टेंशन मत लेना, बड़ी आसानी से तुम्हें समझ में आ जाएगा। देखो, मैं एक बैंक हूं ठीक है, ये मान लो मैं एक बैंक हूँ, काश मैं होता, कितना मुनाफा कमा रहा होता मैं। चलो कोई बात नहीं, सपोज मैं एक बैंक हूँ, मैंने क्या किया, मैंने तुम्हें लोन दिया, लोन। अब मैंने तुम्हें लोन दिया तो तुम मुझे क्या करोगे, ब्याज दोगे, तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा इंटरेस्ट, ब्याज मिलेगा ना। अब ये मत कहना नहीं सर हम तो ईमानदार लोग ही नहीं, हम तो लेके भाग जाएंगे, विजय माल्या के रिश्तेदार हैं हम, ये मत कह देना। इंटरेस्ट मिलेगा ना मुझे, ब्याज मिलेगा, तो मैंने ब्याज से कमाई कर ली। लेकिन वहीं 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 बहुत सारे लोगों ने मेरे बैंक में खाता भी तो खोला, अकाउंट भी खोला है, बहुत सारे लोगों ने मेरे बैंक में अकाउंट भी तो खोला हुआ है भाई, और ये जो अकाउंट इन्होंने खोला हुआ है, मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इस पे इन्हें ब्याज देना पड़ेगा। तो कुछ ब्याज मैंने कमाया, लेकिन कुछ ब्याज मुझे देना भी पड़ा। अब बता सकते हो आंसर? बोलो, अब बता दोगे आंसर? बताओ, अब बता दो आंसर। अब तो मैंने समझा दिया, अब तो आंसर तुम्हारे सामने है, बताओ क्या होगा। चलो एक बार ट्राई करो, अब बता दो आंसर क्या होगा। अब तो तुम्हारे सामने आंसर है। हाँ भाई, अब तो बात तुम्हारे, बस मिल गया, देखो आंसर मिल गया तुम्हें आंसर। बस देखा, कहा था ना सिंपल सा है, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, पता कर लोगे अपने आप आंसर बता दोगे। देखो सब बताने लग गए। It is the difference between the interest rate earned on loans and the interest rate paid on deposit by a bank. ये होता है स्प्रेड बैंक का, ठीक है, ये होता है बैंक का स्प्रेड कि भाई कितनी वो कमाई कर रहा है लोन के माध्यम से, कितना पैसा उसके पास आ रहा है, ब्याज उसके पास आ रहा है, और कितना ब्याज वो <coughs> अपने कस्टमर्स जिन्होंने अकाउंट खोला उन्हें दे रहा है, उसके बीच का जो डिफरेंस होता है उसी को कह दिया जाता है स्प्रेड। तो करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। आसान था। लो अगले सवाल पर आ जाओ भैया, पांचवा सवाल, पांचवा, फिफ्थ क्वेश्चन। छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स पे क्वेश्चन बनते हैं इकोनॉमी में, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स पर, जैसे ग्रीन शू ऑप्शन है, स्प्रेड है, छोटे छोटे, वो कह देंगे रिसेंटली इन द न्यूज, खबरों में देखा गया था, बस, और क्वेश्चन बन जाएगा।
With reference to credit creation in Indian economy, credit creation की बात की जा रही है बच्चे, ध्यान से करना है question. With reference to credit creation in Indian economy, consider the following instruments used by the central bank. भारतीय अर्थव्यवस्था में ऋण सृजन के संदर्भ में केंद्रीय बैंक द्वारा उपयोग किए जाने वाले निम्नलिखित उपकरणों पर विचार करें। Increasing the cash reserve ratio, नकद आरक्षित अनुपात बढ़ाना। Increasing the statutory liquidity ratio, वैधानिक तरलता अनुपात बढ़ाना। इंक्रीजिंग बैंक रेट, बैंक दर में वृद्धि। Increasing the obligation under capital adequacy ratio, पूंजी पर्याप्तता अनुपात के तहत दायित्वों को बढ़ाना। How many of the above ways can act as limit to credit creation by banks in Indian economy? देखो, पहले तो ये पता होना चाहिए आपको क्रेडिट क्रिएशन का मतलब क्या होता है। क्रेडिट क्रिएशन का मतलब होता है वेल्थ जनरेट हो इकोनॉमी में, अर्थव्यवस्था में पूंजी जागृत हो। अर्थव्यवस्था में पूंजी जागृत कब होगी? जब अर्थव्यवस्था में पैसा लगाया जाएगा। भाई एक बात बताओ, अगर आप प्रोडक्शन ही नहीं बढ़ा रहे तो अर्थव्यवस्था में वेल्थ कैसे बढ़ेगी? तो आपको अर्थव्यवस्था के आकार को बढ़ाना पड़ेगा, है ना, तभी तो ज्यादा से ज्यादा पूंजी देश में विकास होगा पूंजी का। तो उसके लिए आपको अर्थव्यवस्था के आकार को बढ़ाना पड़ता है। अर्थव्यवस्था के आकार को बढ़ाने की जहां तक बात आती है, इकोनॉमी के साइज को इंक्रीज करने की जहां तक बेटा बात आती है, उसके लिए अर्थव्यवस्था में निवेश करना बहुत जरूरी है, इन्वेस्टमेंट बहुत जरूरी है। बिना इन्वेस्टमेंट के थोड़ी अचानक से अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ जाएगा। इकोनॉमी का साइज अगर इंक्रीज करना है, it is very important कि आप उसमें निवेश करें, इन्वेस्टमेंट हो। अब इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा कहां से आता है? बैंकों से आता है। बैंक के पास जितना ज्यादा पैसा होगा वो उतना ज्यादा आपको दे पाएगा लोन के तौर पर, लेकिन आरबीआई उससे जितना ज्यादा पैसा रिजर्व के तौर पर रखवाएगा, सुरक्षित रखवाएगा, उतना कम पैसा बैंक के पास होगा आपको आगे देने के लिए, और जितना कम पैसा बैंक आपको आगे देगा उतना ही कम अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ पाएगा। तो अगर बैंक आगे ज्यादा पैसा देगा तब अर्थव्यवस्था का आकार ज्यादा बढ़ेगा। समझ में आई? तो क्रेडिट क्रिएशन ज्यादा तब होगा। तो इसका मतलब यह है कि बैंक ज्यादा पैसे दे पाए। अब यहां पर यह पूछा जा रहा है कि ऊपर जो ऑप्शंस दिए गए इनमें से कौन से ऐसे हैं जो बैंक की इस कैपेसिटी के ऊपर लिमिटेशंस लगाएंगे। मतलब यहां पर यह पूछा जा रहा है कि कौन से वाले ऑप्शन की वजह से अर्थव्यवस्था में जो पूंजी है वो जनरेट नहीं होगी या कम जनरेट होगी। ठीक है, इंक्रीजिंग कैश रिजर्व रेशियो, अगर सीआरआर को बढ़ा दिया जाता है तो बैंक को ज्यादा पैसा सीआरआर के तौर पर रखवाना पड़ता है रिजर्व बैंक के पास।
और अगर बैंक ज़्यादा पैसा रखवा रहा है रिजर्व बैंक के पास तो उसके पास कम पैसा है आगे देने के लिए, और अगर कम पैसा है तो बिल्कुल सही बात है, ये लिमिटेशन के तौर पर काम करेगा, बिल्कुल सही बात है। SLR statutory liquidity ratio, ये अपने पास मेंटेन करना होता है बैंक को। अगर उसे बढ़ा दोगे, अगेन बैंक को सुरक्षित धन ज्यादा रखना पड़ रहा है तो फिर वो कम ऋण दे पाएगा, कम लोन दे पाएगा, तो इकोनॉमी का साइज नहीं बढ़ेगा। बैंक रेट बढ़ा दिया आपने, जैसे रेपो रेट है, बैंक रेट आपने बढ़ा दिया, अगर बैंक रेट आप बढ़ा देंगे तो बैंक के पास लोन लेने के लिए कम लोग आएंगे, क्योंकि उन्हें ज्यादा ब्याज दर देनी पड़ रही है, और ज्यादा ब्याज दर पे लोन नहीं लेता प्राइवेट सेक्टर, तो अवॉइड करता है। Increasing the obligations under capital adequacy ratio, CR. CR भी एक अनुपात होता है, एक रिजर्व होता है जो बैंक को अपने पास रखना पड़ता है। अगर उसे भी आप बढ़ाओगे तो भी क्या हो जाएगा, बैंक के पास कम पैसा होगा आगे लोन देने के लिए। तो बेटा चारों के चारों, चारों के चारों बैंक की कैपेसिटी को लिमिट करेंगे और उसकी वजह से जो क्रेडिट क्रिएशन है वो भी कम होगा, लिमिट टू क्रेडिट क्रिएशन हो जाएगा। करेक्ट आंसर हो गया डी, सभी चार। तो चारों की चारों जो है वो क्रेडिट क्रिएशन के आड़े आएगी, क्रेडिट क्रिएशन के रास्ते में आएगी। ठीक है, डी हो गया भाई। चलो पांच क्वेश्चन हो गए, एक बार जरा जल्दी से मुझे बताना कितने नंबर बैठ रहे हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। और क्लास आज भी जल्दी छोड़नी पड़ेगी क्योंकि आपको पता है पाँच बजे से मेरी पेड क्लास है, तो क्लास जल्दी छोड़नी है, इसलिए जल्दी जल्दी क्वेश्चंस करने हैं। लो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन इकोनॉमी। आज तो मुझे लग रहा है क्वेश्चन जो है, आज जो क्वेश्चन है वो ज्यादातर इकोनॉमी के हैं, इन्वायरमेंट के हैं और हिस्ट्री के हैं। आज ज्योग्राफी के क्वेश्चंस कम ही हैं, ज्योग्राफी आज है नहीं। <coughs> पांच में से चार, अरे पांच में से चार तो बहुत सारे के आ गए भाई आज, चलो अच्छी बात है, पांच में से चार तो बहुत सारों के आ गए। गलत सही करके गलत कर दिया। This is my first class, welcome to the class Swagita ji. Swagita नहीं नहीं नहीं, स्वागतिका बेटा, मतलब बड़ा ही बढ़िया सा नाम है, मेरे से तो लिया भी नहीं जा रहा आपका नाम बेटा, स्वागतिका, स्वागतिका। अच्छा एक चीज बताता हूं, अभी एक बच्चे ने कहा कि सही करके गलत कर दिया, ऐसा करना। देखो मैं आपको एक एक ट्रिक बताता हूं, मैंने एक बार बहुत पहले बताई थी, ये कोई साइंटिफिक ट्रिक नहीं है, ये तुक्का लगाने का कोई साइंटिफिक तरीका नहीं है।
ये है आपकी इंट्यूशन। इंट्यूशन मतलब अंतरात्मा की आवाज़। कई बार क्या होता है, हमने ना चीज़ें पढ़ी होती हैं, हमने रीड की होती है, हमने पढ़ी होती है, बट अल्टीमेटली क्या होता है, हम बैक ऑफ the mind कहीं चली जाती है, वो हम एक्टिवली उन्हें याद नहीं रख पाते, हम भूल जाते हैं। लेकिन क्योंकि हमने अच्छे से पढ़ाई की है, हमने अच्छे से कॉन्सेप्ट को समझा, वो बैक ऑफ the mind चली गई है, कहीं स्टोर तो हो गई है। अब क्या होगा, हमारे सामने क्वेश्चन आएगा, हम क्वेश्चन को देखेंगे, जैसे ही हम क्वेश्चन को देखते हैं हमें लगता है ये वाला ऑप्शन हो जाना चाहिए। अब मुझे कोई रीजन नहीं मिल पा रहा, मुझे कोई लॉजिक नहीं मिल पा रहा कि ये क्यों होना चाहिए, लेकिन पहली नजर में पहली बार देखते ही मुझे वो ऑप्शन लगता है कि ये वाला था आंसर, लेकिन मुझे कोई रीजन नहीं मिलता, लॉजिक नहीं मिलता। फिर मैं क्या करता हूँ, फिर मैं लगाता हूँ गणित, अच्छा ये वाला भी हो सकता है, फिर मैं किसी दूसरे ऑप्शन की तरफ पहुंच जाता हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने लॉजिक्स लगा लिए। और 99% ऐसे केस में जो मैंने अभी समझा, ऐसे केस में 99% मेरा आंसर फिर गलत हो जाता है। और जो पहली बार मैंने लगाया था फिर मुझे पता लगता वही सही था। क्या है ये? That is intuition. Subconscious mind आपका आपको गाइड कर रहा है कि यार वो है आंसर। क्यों? क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड में वो स्टोर्ड है, आपने वो चीज़ पढ़ी थी, लेकिन अब कॉन्शियसली वो आपको रिमाइंड नहीं हो पा रहा, आप याद नहीं कर पा रहे, तो आप भरोसा नहीं कर पाते। और इसीलिए जब टेस्ट लगाते हैं तो यहां पर ऐसे क्वेश्चन जो आते हैं जहां पर वो इंट्यूशन काम कर रही है वो करने चाहिए, वो हमें हमारी इंट्यूशन पे भरोसा करना सिखा देते हैं। तो ट्राई क्या करो, उन्हें अटेम्प्ट क्या करो। चलो इसका आंसर देख लेते हैं। How many of the above actions can be taken by RBI to decrease money supply? अर्थव्यवस्था में मनी सप्लाई को डिक्रीज करना है, कम करना है, ठीक है, कम करना है। Buying government bonds from State Bank of India. बेटा देखो, आरबीआई अगर बॉन्ड खरीदती है तो बॉन्ड आरबीआई के पास आता है और आरबीआई का पैसा मार्केट में चला जाता है। ये पैसे को बढ़ाएगा, ये पैसे को कम नहीं करेगा। यहां पर कह रहे हैं कम करना है, डिक्रीज करना है, तो ये पैसे को कम नहीं करेगा, ठीक है, कम नहीं करेगा, ये पैसे को उल्टा बढ़ा देगा मार्केट में, क्योंकि आरबीआई ने सिक्योरिटी खरीदी है तो आरबीआई ने पैसे दे के खरीदी होगी वो। गलत। Making loan costlier by increasing repo rate, ये बिल्कुल सही बात है। अगर आप रेपो रेट को बढ़ाओगे तो लोन लेना महंगा हो जाएगा, और अगर लोन लेना महंगा हो गया, अगर लोन लेना महंगा हो गया then definitely कम लोग लोन लेने जाएंगे और डेफिनेटली मार्केट में पैसा कमाएगा। Decreasing the margin requirement for loan taken by public, अभी मैंने आपको क्या समझाया था, मार्जिन रिक्वायरमेंट। जब आप लोन लेते हो तो लोन का कुछ हिस्सा जो होता है वो बैंक अपने पास सुरक्षित रखता है कि अगर आगे चल के ये जो लोन दिया गया है ये बैड लोन बन जाता है, मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन जाता है, मतलब ये पैसा डूब जाता है, तो भी इसका कुछ परसेंट, कुछ प्रतिशत जो है वो बैंक को वापस मिल जाए, उसे कहा जाता है आपका रिजर्व रिक्वायरमेंट, ठीक है, सॉरी मार्जिन रिक्वायरमेंट। ये जो मार्जिन रिक्वायरमेंट है अगर इसे कम कर दिया जाता तो बैंक के पास ज्यादा पैसा होता लोन देने के लिए, और बैंक के पास अगर ज्यादा पैसा है लोन देने के लिए फिर वो ज्यादा पैसा ही उधारी पर देगी, इससे कम नहीं होगा, इससे बल्कि उधारी ज्यादा हो जाएगी।
RBI printing more money to finance fiscal deficit, ये मैंने आपको कल या परसों समझाया था। क्या कहा जाता है इसे? इसे हम कहते हैं मोनिटाइज्ड डेफिसिट। मोनिटाइज्ड डेफिसिट में क्या होता है? मोनिटाइज्ड डेफिसिट में आरबीआई जो है वो नए नोट प्रिंट करती है, उस पैसे से गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज खरीद लेती है। जब गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज उसने खरीदी तो पैसा कहाँ चला गया? सरकार के पास चला गया। तो मार्केट में ज़्यादा पैसा आएगा, मार्केट में कम नहीं होगा, बढ़ जाएगा उल्टा। करेक्ट आंसर हो जाएगा केवल दो, ए है इसका करेक्ट आंसर बच्चे। इसका करेक्ट आंसर है केवल एक, ओनली वन। सेकंड वाली स्टेटमेंट करेक्ट है, बाकी सारी गलत है, क्योंकि बाकी सारी मार्केट में मनी सप्लाई को बढ़ा रही है, कम नहीं कर रही। लीजिए भाई next question, wage price spiral. बेटा वेज प्राइस स्पाइरल मैंने तुम्हें एक दिन पहले समझाया था, देखते हैं कितनों को याद है वेज प्राइस स्पाइरल। आज उससे भी बड़ा क्वेश्चन आ गया है, पिछली बार थोड़ा छोटा क्वेश्चन था, आज बहुत बड़ा क्वेश्चन है। ई को गलत लगता है, वो ई को डिफिकल्ट लगता है यार, अब तो आसान लग रहा होगा, मैं तो बिल्कुल बच्चों की तरह समझाता हूं चीजें। अभी भी इकोनॉमिक्स डिफिकल्ट लग रही है क्या? गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, बहुत लेट आए हैं आप, आधे घंटे से ऊपर हो गया क्लास को, टाइम पे आया करो। बेटा एक दिन पहले मैंने आपको समझाया था वेज प्राइस स्पाइरल। चलो जो कह रहा बी, अगर तुम कह रहे हो बी, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल कुशबा यादव, स्पाइरल का मतलब होता है एक को बढ़ाने से दूसरा बढ़ता है, बिल्कुल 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 सही कह रहे हो, स्पाइरल का मतलब यही होता है। अच्छा एक बात बताओ, अगर तुम कह रहे हो बी तो गलत कौन सा है? अगर आप कह रहे हो बी तो गलत कौन सा है? हाँ भाई गलत कौन सा है फिर? गलत कौन सा है? देखो बेसिकली होता क्या है, अच्छा पहले वाला गलत है, पहले वाला गलत है, चलो देख लेते हैं, पहले वाला गलत है, ऑल राइट, ठीक है। देखो वेज प्राइस स्पाइरल है क्या, पहले ये देख लेते हैं। जैसे एक बच्चे ने कहा बिल्कुल सही कहा, स्पाइरल का मतलब ये होता है एक को बढ़ाओ तो दूसरा बढ़ जाता है। देखो अगर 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 मेरी वेज बढ़ा, वेज मतलब मेरी तनख्वाह बढ़ गई है ना, यही है। अगर मेरी तनख्वाह बढ़ गई तो मेरे पास ज़्यादा पैसा होगा, और जब मेरे पास ज़्यादा पैसा होगा तो मैं ज़्यादा शॉपिंग करूंगा, मैं और चीज़ें खरीदूंगा। ऐसी होता है आमतौर पर, ऐसी इकोनॉमी चलती है, ठीक है। तो वेज अगर मेरा बढ़ा तो क्या होगा, वेज की वजह से डिमांड बढ़ जाएगी, है ना, डिमांड बढ़ जाएगी, और डिमांड बढ़ने की वजह से क्या होगा, इन्फ्लेशन आ जाएगा, है ना, इन्फ्लेशन आ जाएगा, तो मतलब कीमतें भी बढ़ जाएंगी। अच्छा अगर कीमतें बढ़ रही हैं, अब कीमतें बढ़ रही हैं तो वस्तुएं महंगी हो रही हैं, अब वस्तुएं महंगी होंगी तो मैं भी कहूंगा भाई वस्तुएं महंगी हो गई, मेरी भी सैलरी बढ़ाई जाए, तो फिर क्या होगा, वेज को बढ़ाना पड़ेगा, वेज बढ़ेगा फिर वही होगा, डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी इन्फ्लेशन बढ़ेगा, इन्फ्लेशन बढ़ेगा, मैं कहूंगा तनख्वाह बढ़ाओ, बन गया ना स्पाइरल। ये होता है वेज प्राइस स्पाइरल। तो वेज प्राइस स्पाइरल जो है वो हमें ये बताता है कि कैसे बढ़ती कीमतों की वजह से मुद्रास्फीति बढ़ती है, सॉरी बढ़ते वेजेस की वजह से, तनख्वाह की वजह से मुद्रास्फीति बढ़ती है, और मुद्रास्फीति की वजह से फिर वेज बढ़ता है। तो वो जो कनेक्शन है दोनों के इंक्रीज होने का, उसे समझाते हैं। It establish cause and effect relationship between rising wages, सही बात है, एंड लोअरिंग प्राइजेस। नहीं, प्राइस लोअर नहीं हो रहा है, इंक्रीजिंग प्राइजेस, तो वेज भी बढ़ रहा है और प्राइस भी बढ़ रहा है। तो यहां होना चाहिए था बढ़ती मजदूरी और बढ़ती कीमतों के बीच कारण और प्रभाव संबंध स्थापित करना, बढ़ती मजदूरी और बढ़ती कीमतें होना चाहिए था। It is also known as cost push origin of inflation, ये तो कहा जा सकता है, कॉस्ट पुश तो है, कहीं ना कहीं कॉस्ट पुश तो है इन्फ्लेशन, ठीक है। This is not controlled by central bank. देखिए सेंट्रल बैंक चाहे तो कंट्रोल जरूर कर सकता है। अगर अर्थव्यवस्था में मनी सप्लाई को कंट्रोल किया जाए तो आपकी जो इन्फ्लेशन है वो कंट्रोल में लाई जा सकती है, समझ गए। तो कहीं ना कहीं आरबीआई का रोल हो जाता है, मॉनेटरी पॉलिसी जो होती है उसका काम यही होता है कि वो मनी सप्लाई को कंट्रोल करे।
इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक। ठीक है, केवल एक। तो याद रखना वेज प्राइस स्पाइरल इस बात को दर्शाता है, इस बात को दिखाता है कि जैसे जैसे तनख्वाह बढ़ती है, जैसे जैसे वेजेस बढ़ रहे हैं, उसका प्रभाव पड़ रहा है कॉस्ट पे, कॉस्ट ऑफ गुड्स पे, वो भी बढ़ते हैं। और इसका प्रभाव ऐसे भी आप देख सकते हो, जब वेज बढ़ते हैं तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी तो बढ़ता है। भाई वो मजदूर जो पहले सौ रुपए में कोई चीज बना रहा था, अगर वो कहेगा अब मैं एक सौ दस रुपए में बनाऊंगा तो दस रुपए एक्स्ट्रा लग रहे हैं उसे बनाने के, तो अल्टीमेटली वो दस रुपए एक्स्ट्रा जो लगे वो प्रोड्यूसर किसको ट्रांसफर करेगा? आपको ही तो ट्रांसफर करेगा, आपसे ही तो वसूलेगा। ठीक है, तो कॉस्ट पुश भी इसे कहा जा सकता है। तो ए हो गया इसका करेक्ट आंसर। चलो नेक्स्ट पर आ जाते हैं, अगले सवाल पर आ जाओ। आ जाओ भाई, आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। अगला सवाल, आज के क्वेश्चन गलत हो रहे हैं तो क्या करूं बेटा, इजी वाले क्वेश्चन लेकर आ जाऊं, आसान वाले सवाल लेकर आ जाओ जिसमें तुम खुश हो जाओ कि हाँ सर बड़े आसान से है, मजा आ गया। फिर तुम कहोगे thank you sir, easy easy सा करवा दिया आपने। और जब एग्जाम दे के आओगे तो फिर कहोगे सर ये क्या कर दिया हमारे साथ, आसान आसान सा करवा दिया था, एग्जाम में तो डिफिकल्ट आ गया। <clears throat> अच्छा, किसी ने पढ़ा है ये न्यूज में बैल्ड ईगल? हाँ बच्चों, किसी ने पढ़ा है ये न्यूज में बैल्ड ईगल क्या होता है? बैल्ड ईगल, बैल्ड का मतलब वैसे होता है गंजा, ये गंजाबाज है, गंजाबाज। अच्छा, ये जो वर्ड होता है ना बैल्ड, इसका इंग्लिश में मीनिंग होता है somebody who does not have hair. ठीक है, somebody who does not have hair वो होता है बैल्ड का मतलब। तो ये क्या है? ये गंजा ईगल है। अच्छा, अगर आपने पढ़ा है, अगर आपने पढ़ा है तो बताना क्यों पढ़ा है। अगर आपने पढ़ा है तो why, why was this in the news, क्यों था ये खबरों में, खबरों में क्यों था? पहले तो एक बात समझना बेटा, जो ईगल्स होते हैं, ईगल्स, बात हो रही है यहां पर ईगल की, जो ईगल्स होते हैं ये नॉक्टर्नल नहीं होते। नॉक्टर्नल वर्ड का मतलब समझो पहले, नॉक्टर्नल वर्ड का मतलब होता है रात्रि की प्रजातियां, जो रात को शिकार करती है, रात को जागती है, जैसे उल्लू को कहा जाता है, वो होता है नॉक्टर्नल। ईगल्स जो होते हैं ये दिन के टाइम शिकार करते हैं, रात के टाइम ये अपने घोंसलों में रहते हैं, अपने नेस्ट में रहते हैं, रात के टाइम ये फ्लाई नहीं करते, शिकार नहीं करते। So eagles are not nocturnal, ये नॉक्टर्नल नहीं होते। जहां तक बात रही बैल्ड ईगल की, ये खबरों में इसलिए रहा है क्योंकि पिछले कुछ दशकों में कंजर्वेशन की सबसे बड़ी सक्सेस स्टोरीज में से एक ये है। एक जमाना था जब ईगल्स की जो संख्या थी वो कम होती चली जा रही थी। इंडिया में अगर आप देखोगे, मैं अगर आपको बताऊं, जब हम छोटे हुआ करते थे, स्कूल्स में हुआ करते थे, तो हमें चील और बाज, ईगल जो होते हैं ये दिख जाते थे, गिद्ध, वल्चर्स ये दिखते थे। आज के जमाने में आपको चिड़िया नहीं दिख रही, चील, गिद्ध, बाघ ये तो कहीं दिखेंगे आपको, बाज ये तो कहीं दिखेंगे। तो धीरे धीरे करके ये विलुप्त होते चले जा रहे हैं, धीरे धीरे करके ये गायब होते चले जा रहे हैं। इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण, स्पेशली अगर मैं बात करता हूं वल्चर्स की या ईगल्स की अगर मैं बात करता हूं, सबसे बड़ा कारण था डिक्लोफेनाक। डिक्लोफेनाक डिक्लोफेनाक एक मेडिसिन, एक दवाई को कहा, कहा जाता है। ये बेसिकली जो जानवर होते हैं, मवेशी होते हैं, जानवर, आपकी कैटल्स हो गई, आ, भैंस हो गई, गाय हो गई, इनको इंजेक्शन के तौर पर लगाया जाता है। ये जो दर्द होता है मवेशियों के पैरों में, जोड़ों में, उसके लिए होता है। तो एंटी इन्फ्लेमेशनरी ड्रग के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। जैसे हम लेते हैं ना, हम भी मेडिसिन लेते हैं कि कभी बॉडी में पेन हो रहा है तो एक मेडिसिन ले ली, उस टाइप की मेडिसिन थी डिक्लोफेनाक। अब ये डिक्लोफेनाक एक ड्रग था, अब ये जानवर की बॉडी में चला गया। जब जानवर की डेथ होगी तो वल्चर्स, गिद्ध क्या करते हैं, उसे खा जाते हैं। वल्चर्स जो होते हैं वो हमारे इन्वायरमेंट को क्लीन रखने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कैसे? वो डिकम्पोज कर देते हैं, जो जानवर वानवर मर जाते हैं उनकी बॉडी को खत्म कर देते हैं। अब जब ये उसे खाते थे तो इनकी बॉडी में डिक्लोफेनाक चला जाता था, जिसकी वजह से इनकी किडनीज फेल हो जाती थी और बहुत बड़ी मात्रा में आपके वल्चर्स, आपकी ईगल्स जो है वो मारे गए इसकी वजह से। फिर डिक्लोफेनाक पे प्रतिबंध लगा दिया गया था। सेम यूएसए में भी था। आ, ये जो ईगल है, बेल्ड ईगल, ये प्रजाति इंडेंजर्ड स्पीशीज की कैटेगरी में आ गई थी, इंडेंजर्ड। लेकिन आज की तारीख में, आज की तारीख में इसीलिए न्यूज में था, it is one of the biggest success stories for conservation of animals and birds in the world. पूरी दुनिया में कंजर्वेशन में सबसे बड़ी सक्सेस स्टोरीज में इसका नाम लिया जाता है। आज की तारीख में ये लीस्ट कंसर्न्ड है, और लीस्ट कंसर्न्ड उस जानवर, उस, उस पक्षी को कहा जाता है जिसकी प्रजाति में जो, जो स्पीशीज है वो खत्म नहीं होंगी, इतनी सारी हो गई है वो। तो अपने आप में इनकी पॉपुलेशन बड़ी है, बहुत तेजी से बढ़ी है। क्यों? क्योंकि कंजर्व किया गया, डिक्लोफेनाक वनाक पे रोक लगाई गई है। तो पहली चीज तो ये नॉक्टर्नल नहीं होते। दूसरी बात, बैल्ड ईगल जो पाए जाते हैं ये मुख्य रूप से उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं, नॉर्थ अमेरिका में।
They are endemic to North America, बिल्कुल सही बात है, उत्तरी अमेरिका, कनाडा साइड जो है वहां पर ये देखे जाते हैं, वहां पर पाए जाते हैं। They are included under least concerned status of IUCN red list, बिल्कुल सही बात है। एक जमाने ये इंडेंजर्ड की कैटेगरी में थे, आज की टाइम में ये लीस्ट कंसर्न्ड है। ये इस बात को दिखाता है कि अगर हम ठान लें तो हम जो जानवर हैं, जो इंडेंजर्ड स्पीशीज हैं, उनको प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं, ब्रीडिंग करवा के दोबारा से उन्हें एक बड़ी पॉपुलेशन तक पहुंचा सकते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, केवल दो सही हैं। और ये लीजिए भाई हिस्ट्री, बहुत दिनों से तुम मेरे पीछे पड़े हुए थे सर, हिस्ट्री हिस्ट्री, अब शुरू करवा दिया हिस्ट्री, करो हिस्ट्री, लो भाई करो हिस्ट्री। हिस्ट्री तुम्हारी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, तुम्हारा मॉडर्न इतिहास। सर बेल्ट ईगल गंजे ईगल होते हैं क्या? बेटा आपने कौन से वाले ईगल के सर पे बाल देखे पहले बताओ मुझे। ये ये तो मैं हंसी मजाक कर रहा था, आपने तो सीरियसली ले लिया कि उनको गंजा कर दिया। अरे बेटा ध्यान से करना है क्वेश्चन, बता रहा हूं गलती हो जाएगी नहीं तो ध्यान से कर लेना क्वेश्चन को। बात हो रही है मॉडरेट्स की। अच्छा मुझे पांच मॉडरेट्स के नाम बता सकते हो आप? पांच मॉडरेट्स के, फाइव मॉडरेट्स, पांच मॉडरेट्स के नाम बता दो आप मुझे। देखते हैं बता पाते हो या नहीं बता पाते, देखते हैं कितना इतिहास जानते हैं आप अपना। और आपसे तो एक्सपेक्टेशन रखी जा सकती है, आप यूपीएससी के एस्पिरेंट हैं, आपका तो फर्ज बनता है दुनिया को बताना। बताओ भाई। सर इंग्लिश भी पढ़ा देंगे आप? नहीं बेटा, ये ये वाली लैंग्वेज जो है ना इसे बोलते हैं फ्रेंच, और ये वाली जो है मेरे बच्चे इसे बोलते हैं जर्मन, ठीक है। इंग्लिश में नहीं पढ़ा पाऊंगा मैं, मैं फ्रेंच और जर्मन में पढ़ाना पसंद करता हूँ बेटा, ठीक है। Good, this is French and this is German. और ये जो मैंने बोला अभी ये फारसी में बोला मैंने, ठीक है बच्चे। जबरदस्ती की फालतू के कमेंट करने हैं बेटा। भगवान ने भगवान ने दिमाग दिया है अच्छा अच्छा सोचने के लिए, बेवकूफ़ी वाले सवाल पूछने के लिए नहीं दिया है।
हाँ भाई, इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात हो रही है और इंडियन नेशनल कांग्रेस में मॉडरेट्स की बात हो रही है। मॉडरेट्स ये वो लोग हैं जिन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की, ये वो लोग हैं जिन्होंने शुरुआती दौर में इंडियन नेशनल कांग्रेस को उसकी दिशा प्रदान की, ये वो लोग हैं जिन्होंने भारत में स्वतंत्रता आंदोलन की नींव रखी। हालांकि किताबों में दिया गया है कि फेलियर था, ये था, वो था, लेकिन उसके बाद ये भी बताया गया कि नहीं, सक्सेस स्टोरी भी थी, इनके सक्सेसेस के बारे में भी बात की गई है। और जब मैंने आपको 1892 का इंडियन काउंसिल एक्ट पढ़ाया था, तब मैंने आपको बताया था कि वो इनका ही सक्सेस था, जहां पर लेजिस्लेटिव काउंसिल्स को ब्रॉड किया जा रहा था, क्वेश्चन पूछने का राइट दिया जा रहा था, बजट को डिस्कस करने का राइट दिया जा रहा था। आगे चलकर बजट पर रेजोल्यूशन भी आप ला सकते थे, सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी आप पूछ सकते थे, कहीं ना कहीं इन्हीं का सक्सेस था वो। उनके बारे में बात की जा रही है। देखिए सबसे पहली स्टेटमेंट क्या बोल रही है, इंटीग्रेटेड जुडिशरी एंड एग्जीक्यूटिव। इसका मतलब क्या है? एकीकृत न्यायपालिका और कार्यपालिका। इसका मतलब है एक ही व्यक्ति में न्यायपालिका और कार्यपालिका की शक्ति होनी चाहिए। आपको क्या लगता है, क्या मॉडरेट्स ऐसी डिमांड रखेंगे? क्या वो ये चाहेंगे, क्या वो ये कहेंगे कि एक ही व्यक्ति को जुडिशियल पावर्स भी दे दो, न्यायिक शक्ति भी दे दो, और उसे एग्जीक्यूटिव पावर भी दे दो, कार्यकारी शक्ति भी दे दो? व्हाट डू यू थिंक, क्या आपको लगता है कि वो ऐसी डिमांड रखेंगे? मुझे तो बिल्कुल नहीं लगता। उन्होंने डिमांड रखी थी separation of judiciary from executive, जो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में भी दिया गया है। Article number 50, directive principle of state policy, ये वही डिमांड है, separation of judiciary from executive. एक ही व्यक्ति में न्यायिक और कार्यपालिका दोनों की शक्ति नहीं होनी चाहिए। तो पहली वाली गलत है। Reduction of land revenue and protection of peasants from unjust landlord, ये तो कर सकते हैं वो। भू राजस्व में कमी और अन्यायी जमींदारों से किसानों की सुरक्षा, ये तो बिल्कुल कर सकते हैं, ये तो लॉजिकल बात है। Abolition of salt tax and sugar tax, नमक कर और चीनी शुल्क की समाप्ति, ये भी कर सकते हैं, ये भी बिल्कुल हो सकता है। अच्छा एक चीज बताओगे आप, गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन, सही कहा ना मैंने, सविनय अवज्ञा, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, उसकी शुरुआत की थी नमक कानून तोड़कर। काफी दिन तक गांधी जी सोचते रहते कि किस चीज से शुरुआत करनी चाहिए, फिर फाइनली उन्होंने डिसाइड किया नमक का कानून तोड़ेंगे। ऐसा क्यों? इतिहास में इसका जवाब है, आई एम श्योर आप में से बहुत सारे लोगों ने पढ़ा होगा, आपको पढ़ाया गया होगा, जरा मुझे बताना ऐसा क्यों। Reduction of spending on army, बिल्कुल सही बात है। आर्मी पर खर्चा जो था वो तो ड्रेन ऑफ वेल्थ के सिद्धांत में भी बताया गया था। Drain of wealth, Dada Bhai Naoroji, grand old man of India. तो सेकंड, थर्ड और फोर्थ ये जरूर मॉडरेट्स की डिमांड थी।
सी करेक्ट आंसर है आपका सी। ठीक है, तीन डिमांड थी, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। और ये लो आखिरी सवाल आज का, फिर मुझे जाना है पेड क्लास लेने। हाँ भाई, सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत हुई थी नमक का कानून तोड़कर, सॉल्ट लॉ। सॉल्ट ही क्यों चुना, नमक ही क्यों चुना? क्या गांधी जी देश का नमक चुका रहे थे? बिल्कुल, कुछ बच्चों ने बिल्कुल सही बताया है, आप में से कुछ बच्चों ने बिल्कुल सही बताया है। <clears throat> नमक एक ऐसी चीज है जो आपकी मूलभूत आवश्यकता है, बेसिक नीड है। ये पूरे समाज को, अमीर हो गरीब हो, धर्म हो जाति हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सबको जोड़ देता है एक, एक साथ। ये एक ऐसा, ये एक ऐसा टूल था, ये एक ऐसा उपकरण था जिससे गांधी जी सीधा पूरे देश के साथ कनेक्ट हो गए थे, पूरे देश के साथ, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, क्योंकि सभी प्रभावित होते हैं। नमक मूलभूत है, बेसिक है। अंबानी भी यूज करेंगे, आप भी करेंगे, मैं भी करूंगा, हम सबको जोड़ देता है वो। उस पर टैक्स लगा और अगर उस पर कर हटाया गया तो सभी का फायदा, सभी को बेनिफिट होगा। तो एक झटके में, एक, एक झटके में पूरे देश एक साथ जोड़ लिया। वो मूलभूत सुविधा, मतलब मूलभूत जरूरत थी, उस पर उन्होंने चोट मारी थी। चलिए देख लेते हैं, by the time Gandhi ji arrived in India. आप देखिए, आपको पता होना चाहिए कि गांधी जी पहले गए थे साउथ अफ्रीका, पहले वो गए इंग्लैंड अपनी लॉ की पढ़ाई करने, वकालत करने, वहां से आए वो वापस और वहां से चले गए वो साउथ अफ्रीका। अच्छा, गांधी जी को साउथ अफ्रीका बुलाया किसने था? ऐसे ही थोड़ी चले गए होंगे, किसी ने तो बुलाया होगा गांधी जी को साउथ अफ्रीका। जरा उसका भी नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, उसका भी नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि किसने बुलाया था गांधी जी को। तो गांधी जी गए साउथ अफ्रीका। जब गांधी जी साउथ अफ्रीका गए, वहां पर उन्होंने अपने साथ भेदभाव देखा, अपार्थीड देखा, डिस्क्रिमिनेशन। अपार्थीड साउथ अफ्रीका में किया जाता था, गोरे काले का भेदभाव। तो उन्होंने वो अपार्थीड देखा। जब उन्होंने वो अपार्थीड देखा, उन्हें चलती ट्रेन से बाहर निकाला गया। उसके बाद उन्होंने वहां से आंदोलन की शुरुआत की। और अगर बात करें, अगर बात करें गांधी जी के सत्याग्रह की, तो गांधी जी ने जितने मेथड्स इंडिया में यूज किए हैं वो वो सारे मेथड्स साउथ अफ्रीका से ही लेकर आए थे। तो उन्होंने सत्याग्रह की जो शुरुआत की थी वो साउथ अफ्रीका में ही कर दी थी। तो गांधी जी ने जितने भारत में आकर उपकरण यूज किए, टूल्स, टेक्निक्स यूज की, चाहे आप बात कर लीजिए नॉन कॉपरेशन, असहयोग, चाहे आप बात कर लीजिए सिविल डिसोबीडियंस, सविनय अवज्ञा, वो सब सत्याग्रह, वो सब वहां पर वो पहले ही अप्लाई कर चुके थे। First Swadeshi movement had already been waged. First Swadeshi movement कब हुई थी? ये हुई थी 1905 में, है ना, इसके आसपास हुई थी। बंगाल का विभाजन हुआ, बंगाल का पार्टीशन हुआ, और जब बंगाल का विभाजन हुआ उसी समय हुई थी स्वदेशी मूवमेंट। और स्वदेशी मूवमेंट में वो सारे टूल्स, टेक्निक्स यूज किए गए थे जो आगे चल के गांधी जी ने भी प्रयोग में लाए, चाहे नॉन कॉपरेशन हो, चाहे सेल्फ रिलायंस हो, अपने ऊपर निर्भर, चाहे बॉयकॉट ऑफ गुड्स हो, फॉरेन गुड्स, उनका बॉयकॉट हो, है ना, वो सब भी वहां प्रयोग में ला जाए, लाए जा चुके थे। Indian National Congress was already established in India, बिल्कुल सही बात है। शहर शहर, गांव गांव में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है, इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है, उसकी एक पकड़ तो बन ही गई थी। हालांकि गांधी जी के आने के बाद कांग्रेस जो अभी तक मिडिल क्लास की पार्टी हुआ करती थी, उसे गांधी जी कहां ले गए? ग्रास रूट लेवल पर ले गए। तो कांग्रेस को देश में गरीब जनता, देश के किसान, गांव में रहने वाली जनता, उसके साथ जोड़ने का काम गांधी जी ने किया। लेकिन हाँ, कांग्रेस जो है वो इस्टेब्लिश तो हो चुकी थी तब तक। तो ये हो जाएगा इसका सही जवाब। और यहां पर आके आज का सेशन खत्म हो जाता है। लाइक और शेयर कर देना, करना भूल गए थे तो, और मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि आपको सेशन कैसा लगा। I hope आपको मजा आया होगा, आपको अलग-अलग सब्जेक्ट के क्वेश्चंस करने का मौका मिला। मैं कोशिश यही करूंगा कि आपका सिलेबस भी पूरा हो जाए, उसके साथ साथ जो करंट अफेयर्स में चीज़ें चल रही है वो भी पूरी हो जाए। तो ओवरऑल सिलेबस का कवरेज भी हो जाएगा, करंट अफेयर्स का कवरेज भी हो जाएगा। ठीक है, जो हमारे साथ जुड़ना चाहता है आप जुड़ सकते हैं क्रैश कोर्स में। क्रैश कोर्स में ना केवल, ठीक है, ना केवल आपका जीएस बल्कि सीसैट और करंट अफेयर्स भी कवर करा दिया जाएगा। जुड़ना है तो कूपन कोड लगाना है। क्या है कूपन कोड? वाई तीन सौ पैंसठ, वाई थ्री सिक्सटी फाइव। ये मेरा कूपन कोड है, ये लगा लोगे डिस्काउंट मिल जाएगा और मेरे साथ जुड़ पाओगे। और हाँ, जो यूट्यूब पे मेरे साथ जुड़ना चाहता है बेटा, आप यहाँ जुड़ सकते हैं। Mains answer writing by Ankit sir, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। यहाँ पर मेरी सभी क्लास की पीडीएफ, सभी क्लास का नोटिफिकेशन, सब कुछ आपको मिल जाता है, तो यहाँ पर आप जुड़ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप महापैक में जुड़ना चाहते हैं, आप इसमें भी जुड़ सकते हैं। महापैक, महापैक का मतलब है बेटा हमारे सारे बैचेज एक साथ, adda247 IAS के चैनल पर जितने बैचेज हैं, जितने foundation, current affairs, answer writing, essay writing, interview की गाइडेंस, आ, जितने भी हैं, मतलब crash course, online test series, सब कुछ आपको मिल जाता है, सारे ऑप्शनल मिल जाते हैं। वाई थ्री सिक्सटी फाइव लगा के जुड़ना है, वाई तीन सौ पैंसठ लगा के जुड़ जाओगे, डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, और ऐसे ही टॉपर आप भी बन पाओगे। अड्डा की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, अड्डा की एप्लीकेशन पे फ्री कॉइन्स होते हैं, वो फ्री कॉइन्स लगा लेना, आपको और डिस्काउंट मिल जाएगा। कल याद रखना बारह बजे आपके लिए स्पेशल सेशन होने वाला है। जो भी टॉपिक्स रह गए थे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिन पर यूपीएससी क्वेश्चन बनाती है पॉलिटी में, कल वो कंप्लीट करेंगे। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद।